हेलो फ्रेंट्स अकसर आपने देखा होगा कि बदलती हुई जीवन शैली के साथ और मॉडन ख्यालातों के साथ-साथ हमारा बात्रूम में काफी ज्यादा मॉडन होता चला जा रहा है बात्रूम में कौन-कौन सी चीज़े हम इस्तमाद करते हैं बिल्कुल मॉडन तरीकों में शामिल होती चली जा रही है इनी में से एक है लूफा जी हाँ लूफा नेट से बना हुआ एक स्पॉंज टाइप होता है जिसके साइट में एक डोरी होती है कहा जाता है कि अगर हम लूफा से स्नान करते हैं या अपने बॉडी पर शार्जर लगाने के बाद लूफा से अपनी बॉडी को लगड़ते हैं तो हमारी बॉडी की डीप क्लीनिंग होती है यानि की सही से सफाई होती है जबकि ऐसा बिल्कुल भी नहीं है लेकिन अगर आप अपनी लूफा को सही तरीके से साफ नहीं करते हैं तो उसे अगले दिन इस्तमाल करने से पहले आपको सोचने की ज़रूरत है क्योंकि लूफा को जब भी हम अपनी बॉडी के उपर इस्तमाल करते हैं तो हमारी बॉडी के जम्स साफ होते हैं लेकिन वो सारे जंप्स लूफों के अंदर कही न कही एकटे होते रहते हैं जिसकी वज़े से अगर हम उसे सही तरीके से वश करते हैं तो वो सारे जंप्स उसके अंदर से निकल जाते हैं जिसकी वज़े से बॉड़ी का infection, allergy, white color के rashes ये सारी हमारी बॉड़ी पर दिखाये देने लगते हैं कई बार हमारी बॉड़ी पर लूफा सही तरीके से काम भी नहीं करता है वैसे तो लूफा काफी ज्यादा soft होता है लेकिन market में cheap quality के लूफा भी available है जो की price range के हिसाब से और वैसे भी काफी ज्यादा cheap quality के होते हैं अगर उन्हें हम अपनी बॉड़ी पर कुछ ज्यादा ही लब कर लें तो उसकी वज़े से हमारी बॉड़ी पर rashes पढ़ जाते हैं इस वीडियो को जरूर देखे और awareness को ज्यादा से ज्यादा फिलाइए इस गलत फैमी को अपने मन से निकाल दीजे कि लूफा से ही आपकी सही तरीके से सफाई हो सकती है जबकि ऐसा नहीं है लूफा के अंदर काफी ज्यादा किटानू भी हो सकते हैं अगर आप उसकी सही से सफाई नहीं करते हैं तो मेरी ब्यूटी और हेल्ट से रिलेटिड वीडियो को देखने के दिये यूट्यूब पर लाइब शेयर और सब्सक्राइब कीजे